नमस्कार दोस्तों, study with Pawan Pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। चर्चा की जाएगी आज महाद्वीपों के विषय में और महाद्वीपों से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसके विषय में हम चर्चा करेंगे। जानेंगे कि महाद्वीपों की सर्वोच्च चोटी कौन-कौन सी हैं और साथ ही साथ जानेंगे कि महाद्वीपों की सबसे बड़ी झीलें कौन-कौन सी है और जानेंगे कि किस महाद्वीप में कौन सी नदी सबसे लंबी है और साथ ही साथ जानेंगे कि महाद्वीपों से और कौन-कौन से प्रश्न तमाम प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। ये प्रतियोगी परीक्षाओं को मद्देनजर रखते हुए चर्चा की जा रही है। आशा करता हूं कि आप हिंदी भाषी प्रदेशों के जो भी छात्र परीक्षाओं में सम्मिलित होते हैं, यहाँ से प्रश्न निश्चित तौर पर आएगा। ये चर्चा शुरू करते हैं। जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि कुल मिलाकर पूरे संसार में अगर देखें तो सात महाद्वीप हैं। महाद्वीप कहने का अर्थ है कि एक विशाल भूखंड जो चारों ओर से जल क्षेत्र से घिरा होता है उसे क्या कहते हैं? महाद्वीप कहते हैं। आइए जल्दी से देखें कि कौन-कौन से सात महाद्वीप हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, उत्तरी अमेरिका नंबर दो, दक्षिणी अमेरिका नंबर तीन, यूरोप नंबर चार यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे अफ्रीका और नंबर पाँच एशिया महाद्वीप, नंबर छः ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, नंबर सात अंटार्कटिका महाद्वीप। इसके साथ साथ आप लोगों से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उस पर भी चर्चा करते हैं। आइए देखते हैं कि जैसे कि आप लोग जानते हैं कि संसार में कुल सात महाद्वीप हैं, उसमें से जो सबसे बड़ा महाद्वीप है वह एशिया महाद्वीप है, जबकि सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, जैसे कि आप लोग जानते होंगे। और साथ ही साथ आप लोग से कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं, आइए देखते हैं। जैसे प्रश्न पूछा जाता है कि किस महाद्वीप से होकर तीन हूँ रेखाएं या नहीं कर्क, मकर और विषुवत रेखाएं गुजरती हैं। जैसे आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यह भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा के नाम से जाना जाता है। जीरो डिग्री पर यह स्थित है और साथ ही साथ साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में जो रेखा है इसे कर्क रेखा कहा जाता है और दक्षिण में जो साढ़े तेईस अंश या डिग्री पर जो रेखा है उसे मकर रेखा कहा जाता है। ये तीन ही तीन जो लाइनें हैं यह आप लोग देख पा रहे होंगे कि अफ्रीका महाद्वीप से गुजरते हैं। प्रश्न पूछा जाएगा कि किस महाद्वीप से कर्क, मकर एवं विषुवत रेखा होकर गुजरती हैं या तीन की तीन रेखाएं होकर गुजरती हैं, तो आप लोग बता देंगे कि अफ्रीका महाद्वीप से तीन ही तीन रेखाएं या नहीं कर्क, मकर एवं विषुवत रेखाएं होकर गुजरती हैं। साथ ही साथ आप लोगों से प्रश्न पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ा महाद्वीप जैसे हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं एशिया महाद्वीप है। और साथ ही साथ आप लोगों से प्रश्न अन्य किस तरीके के पूछे जाएंगे आप लोग के लिए यहाँ पर मैं नोट किया हुआ हूँ। और उससे पहले आप लोग यहाँ पर कुछ चीज़ें देख सकते हैं, जैसे कि उत्तरी अमेरिका है, उत्तरी अमेरिका में रॉकीज पर्वत है और साथ ही साथ अपलेशियन पर्वत है। और दक्षिणी अमेरिका में देखें तो यहाँ पर एंडीज पर्वत है। एंडीज पर्वत क्या है? दुनिया की सबसे लंबी पर्वतमाला है। उसके बाद अगर हम देखें दक्षिणी अमेरिका के बाद अफ्रीका महाद्वीप, तो अफ्रीका महाद्वीप में सहारा मरुस्थल है जो दुनिया का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है। उसके बाद अगर हम देखें तो यहीं पर नील नदी भी है और नील नदी भी दुनिया की सबसे बड़ी सॉरी सबसे लंबी नदी है। यहाँ पर हम देख पा रहे हैं अमेजन नदी है। अमेजन नदी दुनिया की सबसे बड़ी नदी है, जबकि नील नदी दुनिया की सबसे लंबी नदी है। बड़ी नदी कहने का अर्थ है कि उसमें पानी ज़्यादा है, लंबी नदी कहने का अर्थ है कि वह ज़्यादा दूर तक बह के जाती है, ज़्यादा लंबे क्षेत्र में बह के जाती है। उसके बाद यूरोप में देखें तो यूरोप को विश्व में जो सर्वाधिक मैदानों का विस्तार है या जो सर्वाधिक मैदानों का विस्तार है किसी भी महाद्वीप में, वह यूरोप में सर्वाधिक है। एशिया जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे तिब्बत का पठार एवं हिमालय पर्वत है। हमने यहाँ पर देखा था कि जो दक्षिण अमेरिका है, यहाँ की जो पर्वतमाला है एंडीज पर्वत, यह विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है, जबकि यहाँ पर अगर हम देखें हिमालय पर्वत विश्व की सबसे ऊंची पर्वतमाला है, क्योंकि यहीं पर माउंट एवरेस्ट जो संसार की सबसे ऊंची चोटी है, हिमालय पर्वत या नहीं सागर माथा के नाम से जिसे नेपाल में जाना जाता है वह स्थित है और जिसकी ऊंचाई 8848 मीटर जो एनसीईआरटी ने दिया है। कहीं पर आप लोगों को 8850 मीटर भी दिया हो सकता है। आप फिलहाल दोनों ही चीज़ों को याद रखें। इसके साथ साथ आप लोग यहाँ पर देखेंगे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की अगर बात करें तो यहाँ पर ग्रेट बैरियर रीफ है। प्रश्न पूछा जाएगा कि ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर है? ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में है। जबकि ग्रेट लेक की अगर बात करें तो वो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में है और साथ ही साथ मर्रे डार्लिंग नामक यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है इसकी सबसे लंबी नदी है। और अगर हम देखें अंटार्कटिका जो सातवां महाद्वीप है अंटार्कटिका, तो यह मानव विहीन क्या है महाद्वीप है। यहाँ पर भारत के दो वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र हैं गंगोत्री एवं मैत्री नाम से जिन्हें जाना जाता है। तीसरा जो अनुसंधान केंद्र है उसके विषय में आप लोग यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ यह श्वेत महाद्वीप है क्योंकि यहाँ पर साल भर बर्फ पड़ी रहती है। आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं कि इनसे कौन-कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं। जल्दी से एक नज़र में देखें। महाद्वीपों की सर्वोच्च चोटी आप लोगों को किस तरीके से लिखना है या याद करना है, आप लोग इस तरीके से लिखेंगे या याद करेंगे। जैसे कि आप लोगों से पूछा जाएगा उत्तरी अमेरिका की सर्वोच्च चोटी आप लोग माउंट मैकाले, दक्षिणी अमेरिका की सर्वोच्च चोटी माउंट एकांकगुआ, ऐसे ही अफ्रीका महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी या सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो। ऐसे ही आप लोगों से पूछा जाएगा अंटार्कटिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन मैसिफ, यूरोप महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रोस। ऐसे ही आप लोगों से पूछा जाएगा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट क्यूस्को। ऐसे ही आप लोग याद रख सकते हैं एशिया महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है, जिसके विषय में हम चर्चा कर चुके हैं। ये आगे देखें महाद्वीपों की सबसे बड़ी झीलें कौन-कौन सी है। आप लोग इस प्रकार से जरूर लिखें क्योंकि प्रश्न बार-बार परीक्षाओं में ये पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं, पूछे जाएंगे। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील अगर हम कहें तो विक्टोरिया झील है। एशिया की अगर सबसे बड़ी झील है कहेंगे तो वह कैस्पियन सागर है, जो संसार की सबसे बड़ी सबसे बड़ा झील कहा जाता है। प्रश्न कभी पूछ सकता है कि एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा झील या सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर है। या कभी प्रश्न पूछ सकता है कि विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है, कैस्पियन सागर है। ऐसे ही आप लोगों से पूछा जा सकता है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे बड़ा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील आयर झील, उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी झील सुपीरियर झील। ऐसे ही यूरोप की सबसे बड़ी झील लैगोंडा झील है। ऐसे ही आप लोगों को लंबी नदी जो महाद्वीपों में है, आप लोगों से अगर पूछा जाए कि यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है, यूरोप की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है, नील नदी है। नील नदी अफ्रीका महाद्वीप के साथ साथ पूरे विश्व की भी क्या है, सबसे लंबी नदी है। और अगर हम भारत की कहें तो सबसे लंबी एवं बड़ी नदी गंगा नदी है, जबकि उत्तराखंड में काली नदी सर्वाधिक क्षेत्र में बहती है, उत्तराखंड की सबसे लंबी नदी है। ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में मर्रे डार्लिंग सबसे लंबी नदी है। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की अगर बात करें तो अमेजन नदी सबसे लंबी एवं बड़ी नदी है। यह संसार की सबसे बड़ी नदी भी है, जैसे हम चर्चा कर चुके हैं। सबसे लंबी नदी नील नदी, सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी। उत्तरी अमेरिका की अगर बात करें, उत्तरी अमेरिका में मिसिसिपी मिसौरी नदी सबसे बड़ी नदी है, जबकि एशिया की अगर बात करें तो एशिया में यांगत्से या नहीं यांगसी यांगत्से नदी क्या है, सबसे लंबी नदी है जो चीन देश में बहती है। प्रश्न कभी इस तरीके से भी पूछा जाएगा कि वह कौन सी नदी है जो एक देश में सर्वाधिक लंबाई या सर्वाधिक क्षेत्रफल में बहती है, तो वह यांगत्से नदी है जो चीन में सर्वाधिक लंबी क्षेत्र में बहती है और एक देश में बहने वाली यह क्या है, सबसे लंबी नदी है। उसके बाद सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप की अगर बात करें तो यह अफ्रीका महाद्वीप है और साथ ही साथ मरुस्थल विहीन अगर हम महाद्वीप की बात करें तो मरुस्थल विहीन यूरोप है। और कुछ अन्य महत्वपूर्ण जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसके विषय में देखते हैं। विश्व के सर्वाधिक मैदानों का विस्तार अगर हम देखें तो यूरोप महाद्वीप में है। पठारी महाद्वीप की अगर बात करें तो यह अफ्रीका महाद्वीप है। उसके बाद अगर हम चर्चा करें आंतरिक जलमार्गों का सर्वाधिक विकास कहाँ हुआ है तो यह यूरोप में हुआ है। और साथ ही साथ हम देखें कि किस महाद्वीप में एटलस पर्वत है तो अफ्रीका महाद्वीप में एटलस पर्वत है। सबसे आर्द्र महाद्वीप की अगर बात करें तो यह दक्षिणी अमेरिका है। और सन सिटी कहाँ है अगर हमसे पूछा जाए तो आप लोग बता सकते हैं कि दक्षिण अमेरिका में है। दो मिनट में और कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हम चर्चा करते हैं। आइए देखते हैं कि और क्या-क्या प्रश्न पूछे जाते हैं विश्व के महाद्वीपों से। प्रायद्वीपीय महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, द्वीपीय महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। ध्यान रखें, प्रायद्वीपीय महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, द्वीपीय महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, श्वेत महाद्वीप, अंटार्कटिका महाद्वीप। और जबकि महाद्वीपों का महाद्वीप अगर आप लोगों से पूछा जाए तो एशिया महाद्वीप है, प्यासी भूमि का महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया है और साथ ही साथ विषमताओं का महाद्वीप भी एशिया महाद्वीप है, जो महाद्वीपों का महाद्वीप है, सबसे बड़ा महाद्वीप है। हमारे देश की स्थिति भी इसी महाद्वीप में है और संसार की सबसे ऊंची चोटी भी इसी महाद्वीप में स्थित है। नई दुनिया का महाद्वीप उत्तरी अमेरिका को कहा जाता है, मानव का घर एशिया को कहा जाता है या नहीं मानव का घर किस महाद्वीप को कहा जाता है, ये प्रश्न पूछा जाता है। विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप अंटार्कटिका महाद्वीप है, जो जहाँ पर कि अनेक देशों के अनेक क्या हैं, शोधशालाएं हैं, अनुसंधान केंद्र हैं। अंध महाद्वीप अफ्रीका महाद्वीप को कहा जाता है। भविष्य का भंडार गृह महाद्वीप एशिया महाद्वीप को कहा जाता है, जबकि पक्षियों का महाद्वीप दक्षिण अमेरिका को कहा जाता है। दो महाद्वीपों महाद्वीप एक दूसरे के जो प्रतिबिंब हैं वह दक्षिणी अमेरिका एवं अफ्रीका महाद्वीप हैं। जबकि आप लोगों से कभी पूछा जा सकता है कि एस आकार का महाद्वीप कौन सा है, यह अंटार्कटिका है, जो नीचे इस प्रकार से दिया है आप लोगों से। और कभी-कभी प्रश्न पूछा जाएगा कि ज्वालामुखी का सर्वथा अभाव वाला महाद्वीप कौन सा है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। मतलब ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर ज्वालामुखी नहीं देखे जाते हैं। उसके बाद अगर हम देखें सबसे लंबी दरार घाटी वाला महाद्वीप तो अफ्रीका महाद्वीप है। इस प्रकार से हमने चर्चा की महाद्वीपों से पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों के विषय में। आशा करता हूं कि आप लोग को यह चर्चा पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को यह चर्चा पसंद आई तो आप लोग अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ इसे शेयर कर सकते हैं, जिससे कि आप लोग के साथ साथ आप लोगों के जो फ्रेंड्स हैं वो भी इन जानकारियों से लाभान्वित हो सकें। मिलते हैं जल्द ही एक और चर्चा के साथ। तब तक के लिए आप हमारे साथ यूं ही बने रहें। जय हिंद, जय भारत।